नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रीवा सोलर प्लांट का किया उद्घाटन। देश की सबसे बड़ी रीवा सोलर प्लांट का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर दिया है। मध्य प्रदेश के रीवा में आज सुबह 750 मेगावाट के सोलर प्रोजेक्ट का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों करवा दिया गया है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्रोजेक्ट है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और कई केंद्रीय मंत्री भी शामिल हुए। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बताया और कहा कि सुरक्षा में इसका योगदान बेहद ही महत्वपूर्ण है। रीवा ने आज इतिहास रच दिया है। रीवा आज तक मां नर्मदा के नाम से और सफेद बाघ की वजह से पहचानी जाती थी और अब इसमें एशिया का सबसे बड़े पावर प्रोजेक्ट का नाम भी जुड़ गया है। इसके साथ ही उन्होंने कोविड-19 संक्रमण से बचने के लिए रीवा वासियों को नियमों का पालन करने की भी सलाह दी है। Nepal ने सभी भारतीय निजी न्यूज चैनलों पर लगाया प्रतिबंध। सीमा पर भारत के साथ तनाव की स्थिति उत्पन्न करने के बाद अब Nepal ने भारतीय निजी चैनलों पर भी पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया है। मिली जानकारी के अनुसार Nepal में केबल ऑपरेटर्स ने यह कदम उठाया है। हालांकि उनके इस प्रतिबंध से दूरदर्शन को फिलहाल बाहर रखा गया है, जो कि सरकारी चैनल है। केबल ऑपरेटर के अधिकारियों की माने तो यह कदम भारतीय न्यूज चैनलों द्वारा Nepal की कवरेज को लेकर ऑनलाइन स्तर पर हुई भारी आलोचना के मद्देनजर उठाया गया है। इससे नेपाली नेतृत्व को लेकर खराब छवि पेश की गई थी। Nepal के सूचना एवं प्रसारण मंत्री युवराज खातीवारा ने इस फैसले के बारे में बताते हुए कहा है कि Nepal राजनीतिक और कानूनी उपाय की तलाश कर रहा है। भारत में एक दिन में कोविड-19 के मिले रिकॉर्ड तोड़ मामले। कोविड-19 समय के साथ आम नागरिकों की परेशानी को और ज्यादा बढ़ा रहा है। इसके परिणाम स्वरूप पिछले 24 घंटे में भारत में रिकॉर्ड तोड़ मामले दर्ज किए गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे में 26,506 मामले सामने आए हैं, जो कि अब तक एक दिन में सबसे ज्यादा है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों में इसकी पुष्टि की गई है, जिसके बाद भारत में संक्रमितों की संख्या 7,93,802 हो गई है। वहीं बीते दिन सबसे ज्यादा 24,879 मामले सामने आए थे। संक्रमण में तेजी के बढ़ रहे मामलों के बीच स्वस्थ होने वालों की संख्या भी तेजी से बढ़ती जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार एक दिन में 19,135 मरीज ठीक हो चुके हैं, जो अब तक मिलाकर 4,95,513 मरीज इससे बाहर आ चुके हैं। वहीं 24 घंटे में 475 लोगों की जान भी जा चुकी है, जिसके बाद भारत में जान गंवाने वालों की संख्या 21,604 हो गई है। कामगारों को समय पर सैलरी देने का किया गया ऐलान। केंद्र सरकार श्रम सुधार कानून को लागू करने की पहल में जुटा हुआ है, जिसमें बेहद महत्वपूर्ण हिस्सा कोड ऑन वेजेस 2019 का क्रियान्वयन इस साल सितंबर में शुरू हो जाने की उम्मीद जताई गई है। श्रम और रोजगार मंत्रालय ने श्रम सुधारों की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम को उठाया है, साथ ही आम लोगों की प्रतिक्रिया के लिए भी जारी कर दिया है, जो कि 7 जुलाई को केंद्र सरकार के एक गैजेट में भी प्रकाशित किया गया था, जिस पर आम लोगों ने 45 दिनों के भीतर राय मांगी थी, जिससे कि महिला पुरुष के वेतन में कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। एक ही कंपनी के कर्मचारी में वेतन मिलने की तिथि में अंतर नहीं होगा। कर्मचारी रोजाना 8 घंटे काम करेंगे और काम के घंटों में कोई बढ़ोतरी नहीं की जाएगी। न्यूनतम वेतन का निर्धारण केंद्रीय सलाहकार बोर्ड करेगा।
अमेरिकी सीनेटर ने की भारत की तारीफ। भारत चीन के बीच उत्पन्न हुए तनाव के बाद भारतीय सरकार के रुख की सराहना विदेशी प्लेटफॉर्म पर जोर शोर से की जा रही है। इसी क्रम में एक शीर्ष अमेरिकी सीनेटर ने सीमा विवाद में चीनी सैनिकों के सामने खड़े रहने के लिए भारत सरकार की प्रशंसा की है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा है कि उम्मीद है कि यह अन्य देशों को चीन से निपटने का संकेत भी साझा करेगी। भारत और चीनी सेना ने पिछले 8 हफ्तों से पूर्वी लद्दाख में आमने सामने थी, जिसमें गलवान घाटी में हुए वाकये के बाद तनाव कई गुना बढ़ गया था, जिसमें भारतीय सेना के 20 जवान भी वीरगति को प्राप्त हो गए थे। हालांकि चीनी पक्ष के भी कई सैनिकों की जान चली गई थी, लेकिन अभी तक उसका विवरण जारी नहीं किया गया था। वहीं रिपब्लिकन सीनेटर जॉन कैरी ने गुरुवार को मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान बताया कि मुझे इस बात पर बहुत गर्व है कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चीन के खिलाफ खड़े हुए हैं। Zoom app जल्द ही कर सकता है भारत में बड़ा निवेश। कोविड-19 के माहौल में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप जूम ने अपनी लोकप्रियता काफी ज्यादा बढ़ाई है, जिसके बाद अब यह ऐप कर्मचारियों की संख्या में ठीक ठाक वृद्धि करने की योजना बना रही है। कंपनी के एक शीर्ष कार्यकारी ने यह बात कही है। साथ ही उन्होंने चीन के साथ संबंधों को नकारने का भी प्रयास किया है, जिसके तहत जूम के अध्यक्ष वेचलरी शंकरलिंग ने एक ब्लॉग पोस्ट करते हुए कहा कि कुछ गलतफहमियां निराशा करने वाली हैं। खासतौर पर जूम और चीन के बारे में हम यह स्वीकार करते हैं कि जैसे जैसे हम भारतीय बाजार में पकड़ बना रहे हैं, उनसे संबंधित तथ्यों के बारे में कुछ भ्रम भी पैदा हो रहे हैं। इन्हें स्पष्ट करना जरूर चाहेंगे। जूम एक अमेरिकी कंपनी है जो नैस्डैक पर सार्वजनिक कारोबार करती है। उन्होंने आगे कहा कि भारत एक महत्वपूर्ण बाजार है, अगले 5 सालों में इससे भी आगे देश में महत्वपूर्ण निवेश की योजना है। Krish 4 में Hrithik Roshan और शाहरुख खान साथ आएंगे नजर। Hrithik Roshan के प्रशंसक लगातार उनकी अगली फिल्म का इंतजार करते नजर आते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ शाहरुख खान के फैंस भी उन्हें बड़े पर्दे पर देखने की उम्मीद लगाए बैठे हैं। ऐसे में दोनों के फैंस के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है, जिसमें साफ तौर पर यह कहा गया है कि Hrithik Roshan की अगली फिल्म में शाहरुख खान भी उनके साथ नजर आ सकते हैं। अभी फिलहाल Krish 4 की स्क्रिप्टिंग के काम को तेजी से करवाया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार इस फिल्म के लिए ऋतिक ने शाहरुख खान से हाथ मिलाया है, जिसके परिणाम स्वरूप ग्राफिक्स और विजुअल इफेक्ट की जिम्मेदारी शाहरुख की कंपनी रेड चिलीज एंटरटेनमेंट को दी गई है, जिसके बाद उस फिल्म में सुपर विलन को बनाने की जिम्मेदारी पूरी तरीके से शाहरुख खान को सौंपी जा रही है। दिल्ली में अब हर कोई करवा सकता है कोविड-19 की जांच। राजधानी दिल्ली में कोविड-19 के बढ़ते प्रसार को रोकने के लिए केजरीवाल ने रैपिड एंटीजन टेस्ट को मंजूरी दे दी है, जिसके बाद अब हर कोई अपना कोरोना टेस्ट बड़े ही आराम से करवा सकता है। मिली जानकारी के अनुसार ज्यादा से ज्यादा जांच करवाने की बात को सुनिश्चित करने के लिए दिल्ली सरकार ने यह फैसला सुनाया है। आदेश के अनुसार दिल्ली सरकार के डिस्पेंसरी और पॉलीक्लिनिक्स में रैपिड एंटीजन टेस्ट के जरिए टेस्ट करवाया जा रहा है, जिसका टाइमिंग सुबह 9 बजे से 12 बजे तक रखा गया है, जिसके परिणाम स्वरूप अब किसी भी व्यक्ति में कोविड-19 होने की आशंका हो तो वो दिल्ली सरकार की डिस्पेंसरी या पॉलीक्लिनिक्स में जाकर अपने शक को दूर कर सकते हैं। साथ ही यह भी कहा गया है कि जिनके रिपोर्ट पॉजिटिव आते हैं उनको RT-PCR test करवाना अनिवार्य होगा।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के जन्मदिन पर पीएम मोदी ने कहा ये। आज रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का जन्मदिन है। उनके जन्मदिन के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके जन्मदिन पर बधाई देते हुए कहा है कि वो मजबूत हैं और सुरक्षित भारत बनाने के प्रयास में बहुत आगे हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, राजनाथ सिंह आज अपना 69वां जन्मदिन मना रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके कहा है कि श्री राजनाथ सिंह जी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। श्री राजनाथ सिंह का ज्ञान सरकार के लिए बहुत लाभकारी है। एक मजबूत, एक सुरक्षित भारत बनाने के प्रयास में वो सबसे आगे हैं। उन्होंने हमेशा गरीबों और हमारे मेहनतकश किसानों के कल्याण के लिए काम किया है। उनकी दीर्घायु की प्रार्थना करता हूं। केंद्र सरकार के PM Cares Fund का सुप्रीम कोर्ट में किया गया बचाव। राजीव गांधी फाउंडेशन के नाम पर उठ रहे सवालों के बीच विपक्षी दलों ने PM Cares Fund पर भी उंगली उठानी शुरू कर दी है, जिसके बाद अब PM Cares Fund को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार के PM Cares Fund का बचाव किया गया है। केंद्र ने साफ तौर पर कहा है कि ऐसे फंड जो राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर आपदा से जुड़े होते हैं, उनसे अन्य डोनेशन जमा करने की मनाही नहीं है। एक जनहित याचिका के जवाब में सरकार ने PM Cares Fund बनाने के निर्णय का बचाव किया है और कहा है कि आपदा प्रबंधन नियम के तहत आपदा फंड बजट से जुड़ा प्रावधान है, जिसमें किसी का निजी योगदान नहीं है। उत्तर प्रदेश में आज से 3 दिनों के लिए लगाया गया लॉकडाउन। कोविड-19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए उत्तर प्रदेश में दोबारा से लॉकडाउन लगाने का फैसला सुनाया गया है, जिसके तहत प्रदेश में 10 जुलाई यानी कि आज से रात 10 बजे से लेकर 13 जुलाई की सुबह 5 बजे तक लॉकडाउन लगाने का फैसला सुनाया गया है। इस दौरान सिर्फ आवश्यक सामानों की दुकान और अस्पताल को खोलने का प्रावधान दिया गया है, जिसके बारे में प्रदेश के मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी ने भी आदेश जारी कर दिया है और साफ तौर पर कहा है कि कोविड-19 की वर्तमान स्थिति की समीक्षा करने के बाद संक्रमण को रोकने के लिए यह निर्णय लिया गया है। हालांकि अनलॉक के दौरान मिली छूट में कुछ खास बदलाव नहीं किए गए हैं, सिर्फ लोगों की बेवजह आवाजाही पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाने का फैसला सुनाया गया है। प्रवासी मजदूरों को अगस्त महीने तक मुफ्त राशन मिलने का दिया गया आश्वासन। कोविड-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण अपने काम को छोड़कर वापस लौट चुके प्रवासियों को अगस्त महीने तक मुफ्त में भोजन मुहैया करवाने की बात कही गई है, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीबों और जरूरतमंद व्यक्तियों के लिए दो सबसे बड़ी खाद्यान्न वितरण योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना और आत्मनिर्भर भारत योजना की शुरुआत की है, ताकि कोविड-19 के इस माहौल में कोई भी व्यक्ति भूखा न रह जाए। केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान ने मीडिया को बताया था कि खाद्यान्न की व्यवस्था को यथास्थिति रखते हुए 31 अगस्त 2020 तक मुफ्त में खाना वितरण किया जाएगा, ताकि ऐसे माहौल में आर्थिक व्यवधान का सामना कर रहे गरीबों और जरूरतमंदों को मुश्किलें थोड़ी कम हो। भारत की तरफ से बढ़ रहे दबाव के बीच चीनी सेना ने Pangong से भी पीछे हटने का लिया फैसला। बीते कई हफ्तों से भारत चीन के बीच तनाव बरकरार है। इतना ही नहीं, तनाव गलवान घाटी पर बेकाबू तब हो गई जब दोनों सेनाओं के बीच में हाथापाई की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, जिसमें भारतीय सेना के 20 जवानों की जान चली गई थी। वहीं चीनी सेना के भी कई जवानों प्रभावित होने की खबर सामने आई थी। हालांकि स्थिति बिगड़ने के बाद ही दोनों देश के बीच में तनाव और ज्यादा बढ़ती गई, जिसके बाद भारत चीन के बीच सीमा विवाद को कम करने के लिए द्विपक्षीय बातचीत के बाद चीनी सैनिक और भारतीय सैनिक दोनों ने पीछे हटने का फैसला लिया था, जिसके परिणाम स्वरूप पूर्वी लद्दाख में चीनी सेना ने अपने Pangong झील किनारे स्थित उस जगह से भी पीछे हटना शुरू कर दिया जहां उसने भारत के खिलाफ टेंट लगाना शुरू कर दिया था।
मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट में धारावी की हो सकती है अहम भूमिका। एशिया की सबसे बड़ी झोपड़पट्टी धारावी अब कोविड-19 मुक्त हो चुकी है, जिसके बाद यहां के लोग वापस से अपनी दिनचर्या पर लौटने लगे हैं। हालांकि ज्यादातर मजदूर कोविड-19 के कारण गांव की तरफ वापसी लौट चुके हैं, लेकिन जो बचे हुए हैं कामगार उनसे ही काम चलाकर फिर से कारोबार को शुरू कर रहे हैं। हालांकि कोरोना के इस माहौल में काम करने का तरीका और कारोबार में थोड़ा बदलाव आया है। कल तक रेनकोट बनाने वाले आज PPE kit बनाने लगे हैं। वहीं छोटे छोटे पैक बनाने वाले मास्क और सैनिटाइजर का उत्पादन जोर शोर से कर रहे हैं और यही कारण है कि अब सबकी नजर धारावी पर टिकी हुई है। इस छोटे से इलाके में 10 से 12 लाख की जनसंख्या होने और छोटे छोटे घरों में 8-10 लोगों के परिवार के होने के कारण किसी को भी नहीं उम्मीद थी कि धारावी में हालत इतनी ज्यादा और इतनी जल्दी ठीक होगी, लेकिन बीएमसी प्रशासन, डॉक्टर और पुलिस के लगातार मेहनत की वजह से यह सफल हो पाया है। सौरव गांगुली ने अपनी कप्तानी को लेकर कई बातों का किया खुलासा। क्रिकेट के इतिहास में कई सारी ऐसी बातें होती हैं जो समय के परत के साथ कहीं पीछे छूट जाती हैं। ऐसा ही कुछ हुआ था भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड अध्यक्ष सौरव गांगुली और उनके करियर के मुश्किल दौर के साथ। मगर अब सौरव गांगुली ने खुद अपने उस मुश्किल दौर का खुलासा किया है। एक समय था जब सौरव गांगुली टीम इंडिया के सबसे सफल कप्तानों में गिने जाते थे, लेकिन 2005 का साल उनके लिए काफी निराशाजनक रहा था। उन्हें कप्तानी छीन ली गई थी और उसके बाद उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया था, जिस पर गांगुली ने बयान जारी करते हुए कहा है कि उन्हें टीम से निकालने में सिर्फ पूर्व कोच ग्रेग चैपल ही नहीं बल्कि पूरा सिस्टम शामिल था। उनसे कप्तानी छीनना नाइंसाफी थी। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि कप्तानी जाना मेरे करियर का सबसे बड़ा झटका था। मेरे साथ सरासर गलत हुआ था। मुझे पता है कि आपको हमेशा न्याय नहीं मिल सकता, लेकिन फिर भी जो कुछ हुआ था मेरे साथ वो नहीं होना चाहिए था। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोविड-19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए केंद्र सरकार को लॉकडाउन के बारे में दोबारा से विचार करना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।